हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये पीजीटी नागरिक शास्त्र का भाग चौहत्तर है। तो अगर आप टीजीटी, पीजीटी, ltgrade और जीआईसी का तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का पहला नंबर क्वेश्चन, जो सोलह नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से शक्ति संतुलन की विशेषता कौन सी नहीं है? शक्ति संतुलन की विशेषता कौन सी नहीं है, यह बताना है आपको। ऑप्शन एक दिया है, इतिहासकार शक्ति संतुलन को वस्तुनिष्ठ दृष्टि से देखता है, जबकि राजनीतिज्ञ उसे व्यक्तिनिष्ठ दृष्टि से देखता है। ऑप्शन दो कह रहा है, शक्ति संतुलन की नीति गतिशील होती है, मतलब वो बदलती रहती है, ऐसा शक्ति संतुलन की एक विशेषता ये बताई जा रही है। दो और तीसरा बताया जा रहा है, शक्ति संतुलन की स्थापना स्वतः हो जाती है। ऑप्शन फोर बता रहा है, विश्व के राष्ट्रों के बीच शक्ति संतुलन सदैव बना रहता है। तो आंसर जो हो जाएगा आपका तीन सही हो जाएगा, शक्ति संतुलन की स्थापना स्वतः हो जाती है, यह शक्ति संतुलन की विशेषता नहीं है। व्याख्या देखते हैं। पामर और पार्किंसन के अनुसार शक्ति संतुलन की सात विशेषताएं हैं। पामर और पार्किंसन के अनुसार शक्ति संतुलन की टोटल जो विशेषताएं हैं वो कितनी हैं, तो सात हैं। कौन-कौन सी है? इतिहासकार शक्ति संतुलन को वस्तुनिष्ठ दृष्टि से देखता है तो राज, राजनीतिज्ञ व्यक्तिनिष्ठ दृष्टि से देखता है। आ, दूसरा है, शक्ति संतुलन गतिशील होता है। तीन है, शक्ति संतुलन स्थापित करने के लिए राज्यों को सदैव प्रयत्नशील रहना पड़ता है। मतलब एक राज्य दूसरे राज्य से हमेशा प्रयत्नशील करते रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे कि नहीं शक्ति संतुलन बनता रहे, बना रहे। यह करने से होता है, ना कि स्वतः हो जाता है। राष्ट्रों के बीच शक्ति संतुलन सदैव बना रहता है। शक्ति संतुलन में केवल बड़े राष्ट्र खिलाड़ी होते हैं, छोटे राष्ट्र दर्शक होते हैं। शक्ति संतुलन की नीति यथार्थ स्थिति को ज्यों का त्यों बनाए रखने की नीति है। आगे देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेहरू विश्व के सामने अपने देश की आवाज़ थे। नेहरू विश्व के सामने अपने देश की आवाज़ थे। वे शेष दुनिया के साथ अपने देश की नीति के दार्शनिक, निर्माता और मंत्री थे।
अन्य किसी देश में कोई व्यक्ति विदेश नीति के निर्माण में इतनी प्रभावी भूमिका अदा नहीं करता जितनी नेहरू भारत में करते हैं। यह कथन किसका है? ऑप्शन एक है माइकल ब्रेसर का, ऑप्शन दो है विंस्टन चर्चिल का, ऑप्शन तीन है ए ओ मथाई का, एम ओ मथाई का, ऑप्शन फोर है रजनी कोठारी का। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों सत्रह का वो हो जाएगा पहला नंबर माइकल ब्रेसर का। जो माइकल ब्रेसर है उन्होंने इस कथन को कहा है। व्याख्या देख लेते हैं। माइकल ब्रेसर ने माइकल ब्रेसर नेहरू के नेतृत्व को इस प्रकार उद्धृत करते हैं। नेहरू विश्व के सामने अपने देश की आवाज़ थे। वे दुनिया, वे शेष दुनिया के साथ अपने देश की नीति के दार्शनिक, निर्माता और मंत्री थे। अन्य किसी देश में कोई व्यक्ति विदेश नीति के निर्माण में इतना प्रभावी भूमिका अदा नहीं करता है जितना नेहरू भारत में करते हैं। तो फ्रेंड्स, माइकल ब्रेसर का एक कथन है, क्योंकि जो विदेश नीति है वो अधिकांश हमारा जो है नेहरू के समाज जो साम्यवादी है उसी पे समाजवादी जो विचारधारा है उसी के इर्द गिर्द घूमता है। जो गुट निरपेक्ष आंदोलन था, गुट निरपेक्ष सिद्धांत जो लागू होता है वह कहीं ना कहीं उसमें नेहरू जी की अहम भूमिका थी। इसलिए ये ऐसा कथन उनके विचारों, उनके बारे में इन्होंने माइकल ब्रेसर ने कहा है। तो ये बात सही है कि उस समय अपने नीति को जो है लागू करने वाले, अपनी नीति को बनाने में उस समय विश्व पटल पे एक छाप था नेहरू का, तो वास्तव में ये उनकी उपलब्धि ही थी। आगे देखते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, सूची वन को सूची टू से सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इधर दिया गया है आपका वैज्ञानिक समाजवाद, सूची वन का देखिए, वैज्ञानिक समाजवाद, प्रत्ययवाद, अराजकतावाद और अधिनायकवाद। अब इनका मिलान करना है कि किसमें वैज्ञानिक समाजवाद जिसने मार्क्स ने दर्शन दिया था इसको, तो इसका क्या है, राज्य शोषण का यंत्र है यह उन्होंने कहा था। तो पहला का एक ऑप्शन दूसरे से होगा, राज्य शोषण का यंत्र है। और इसके बाद प्रत्ययवाद, प्रत्ययवाद का संबंध किससे हो जाएगा, तो प्रत्ययवाद का संबंध दोस्तों राज्य का तत्व मीमांसावादी सिद्धांत से हो जाएगा। बी का पहले से ऑप्शन सही है, बी का मिलान पहले से कर लेंगे। अराजकतावाद, जो अराजकतावाद है उसमें क्या होता है, तो अराजकतावाद में लोग राज्य अनावश्यक और अवांछनीय दोनों है, ये ऐसा अराजकतावादियों का मानना है कि राज्य अनावश्यक तथा अवांछनीय दोनों है। अधिनायकवाद एक, अब बच गया तीसरा, तो तीसरा इसका मिलान हो जाएगा। एक व्यक्ति अर्थ दल में असीमित शक्ति है, यही तो अधिनायकवाद है, सर्वे सर्वा होता है। तो इसका मिलान कर लेते हैं तो आंसर आपका तीन सही हो जाएगा।
पहले का दूसरे से, बी का पहला से, सी का चौथा से और डी का तीसरा से। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा तीन सही हो जाएगा। आगे देखिए व्याख्या। वैज्ञानिक समाजवाद राज्य शोषण का यंत्र है, ऐसा वैज्ञानिक समाजवाद का मानना है। प्रत्ययवाद राज्य का तत्व मीमांसा सिद्धांत है। ठीक है, प्रत्ययवाद जो सिद्धांत है उसमें राज्य का तत्व मीमांसा सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया है। अराजकतावाद राज्य अनावश्यक और अवांछनीय दोनों मानते हैं। जो अराजकतावादी है वह मानते हैं कि राज्य अनावश्यक और अवांछनीय दोनों है। और व्यक्तिवाद जो मानते हैं वो राज्य को अनावश्यक बुराई मानते हैं। यहाँ पे राज्य को अनावश्यक और अवांछनीय दोनों ये अराजकतावादी मानते हैं। अधिनायकवाद क्या कहता है? अधिनायकवाद एक व्यक्ति अर्थ दल में असीमित शक्ति रखता है, इसी को अधिनायकवाद कहते हैं। एक व्यक्ति अर्थ में दल में असीमित शक्ति रखता है, उसी का शासन चलता है, एक प्रकार से कह सकते हैं। उन्नीस का देख लेते हैं, निम्नलिखित में से फांसीवाद की विशेषता कौन सी नहीं है? कौन नहीं है ये बताना है आपको, फांसीवाद की विशेषता नहीं है। ऑप्शन एक है, फांसीवाद एक सर्वशक्तिमान राज्य का समर्थन करता था, ये बात सही है। इसमें जाति सर्वोच्चता पर बल दिया जाता था, इसमें जाति सर्वोच्चता पर बल दिया जाता था, ये बात भी सही है। यह मानव महामानव पूजा और विशेष वर्ग में विश्वास करता था, तो ये भी सही है। ऑप्शन फोर है, यह अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में पूरी निष्ठा रखता था, ये बात गलत है। तो हमको गलत छांटना है तो आंसर आपका फोर सही हो जाएगा, क्योंकि जो फांसीवाद है, फांसीवाद की कौन सी विशेषता है, तो ऊपर की ये तीनों जो है फांसीवाद की विशेषता, ये विशेषता नहीं है। वो किसी भी अंतर्राष्ट्रीय कानून को न के बराबर मानता था, वो अपना ही कानून चलाता था, निरंकुश था, एक प्रकार से कह सकते हैं मुसोलिनी। व्याख्या देख लेते हैं। फांसीवाद इटली में मुसोलिनी द्वारा संगठित राजनीतिक आंदोलन था। फांसीवाद कहाँ का है? तो फांसीवाद मुसोलिनी द्वारा प्रतिपादित एक राजनीतिक आंदोलन था जो इटली में चलाया गया था, जिसकी निम्न विशेषताएं हैं। विशेषताएं क्या है? वह महामानव पूजा और विशेष वर्ग में विश्वास करता है। इसमें जाति सर्वोच्चता पर बल दिया जाता है। यह एक सर्वाधिकारवाद अवधारणा है। यह सर्वाधिकारवादी अवधारणा है जो एक सर्वशक्ति संपन्न राज्य का समर्थन करता है। यह प्रजातंत्र का विरोधी तथा कुलीन तंत्र में निष्ठा, समाजवाद विरोधी एवं साम्राज्यवाद में विश्वास करता है। फांसीवाद अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में निष्ठा नहीं रखता है। आगे देखिए बीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा युग्म गलत है? गलत युग्म को आपको छांटना है, कौन सा गलत है। तो ऑप्शन एक है फ्रांस संवैधानिक परिषद, तो ये है, और स्विट्जरलैंड दिया है आपका लैंड्स जी माइड, चीन केंद्रीय सैन्य आयोग, और फोर है अमेरिका एक बार स्पीकर सदैव स्पीकर। तो जो गलत है वो आपका फोर सही हो जाएगा, ऐसा नहीं है अमेरिका में ये एक बार स्पीकर सदैव स्पीकर नहीं होता है, वो सब बदलते रहते हैं। व्याख्या देख लेते हैं। अमेरिका में स्पीकर का चुनाव बहुमत से होता है। फ्रांस में संवैधानिक परिषद, स्विट्जरलैंड में लैंड्स जी माइंड विधानमंडल का कार्य करता है तथा चीन में केंद्रीय सैन्य आयोग का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। एक बार स्पीकर सदैव स्पीकर का प्रावधान ब्रिटेन में है। आगे देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में तनाव शैथिल्य का निर्धारक तत्व कौन नहीं है? निम्न में तनाव शैथिल्य का निर्धारक तत्व कौन सा है? तनाव कम करने का जो कारक है वो कौन सा है, ये बताना है। द्वितांत संबंध पारस्परिक राष्ट्रीय हितों की पूर्ति करते थे। आणविक आतंक और आणविक युद्ध का भय, शीत युद्ध का समरसतापूर्वक वातावरण, राष्ट्रीय प्रथाओं में बुनियादी परिवर्तन। क्या था? राष्ट्रीय प्रथाओं में बुनियादी परिवर्तन। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? तो फोर आपका आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय प्राथमिकताओं में बुनियादी परिवर्तन, ये आपका तनाव शैथिल्य का निर्धारक तत्व नहीं था, बाकी के तीनों थे। व्याख्या देख लेते हैं। तनाव शैथिल्य का निर्धारक तत्व राष्ट्रीय प्राथमिकताओं में बुनियादी परिवर्तन नहीं है। इसके निम्न निर्धारक तत्व हैं, जो कौन कौन से हैं वो देख लेते हैं। द्वितांत संबंध पारस्परिक राष्ट्रीय हितों की पूर्ति करते हैं। आणविक आतंक और आणविक युद्ध का भय होता है तथा शीत युद्ध का समरसतापूर्वक वातावरण निहित होता है। अगला देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका में शासन की शीर्ष विहीन शाखा और कांग्रेस की भुजा किसे कहा गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका में शासन की शीर्ष विहीन शाखा और कांग्रेस की भुजा किसे कहा गया है? ऑप्शन एक है सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन दो है स्वतंत्र नियामकी आयोग को, ऑप्शन थ्री है फेडरल कोर्ट को, ऑप्शन फोर है कार्यपालिका को। तो आंसर जो हो जाएगा आपका टू सही हो जाएगा, स्वतंत्र नियामकी आयोग को। व्याख्या देख लेते हैं।
संयुक्त राज्य अमेरिका में संघीय सरकार की द्विसदनीय विधायिका को अमेरिका, अमेरिकी कांग्रेस कहते हैं। अमेरिका में जो संसद है, द्विसदनीय है, उसको किस नाम से जाना जाता है? तो कांग्रेस। हमारे यहाँ संसद को संसद ही नाम से जाना जाता है। और अमेरिका में जो विधि निर्माण करते हैं उसके दो सदन हैं और उनका नाम है कांग्रेस। और हमारे द्वारा में जो विधायिका है उसमें भी दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा, और उसको जाना जाता है संसद के नाम से। जिसमें संसद का निर्माण होता है उसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति सम्मिलित होते हैं। सीनेट, आगे देखते हैं, सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव इसके सदन, दो सदन हैं। अमेरिका में स्वतंत्र नियामकीय आयोग को कांग्रेस की भुजा कहते हैं। आगे देखिए तेईस नंबर, भारतवर्ष में वित्तीय प्रशासन का अभिकरण नहीं है। भारतवर्ष में वित्तीय प्रशासन का अभिकरण नहीं है। ऑप्शन एक है प्रशासनिक व्यवस्थाओं की सर्वोच्च इकाई कार्यपालिका है, कार्यपालिका की नियंत्रण व्यवस्थापिका है, लेख परीक्षण और जांच विभाग, वित्त आयोग। तो कौन नहीं है? तो आंसर हो जाएगा आपका थ्री। आंसर क्या हो जाएगा? थ्री। तो भारतवर्ष में वित्तीय प्रशासन का अभिकरण नहीं है तो वो है लेखा परीक्षण और जांच विभाग। व्याख्या देख लेते हैं। भारत में लेखा परीक्षण और जांच विभाग वित्तीय प्रशासन का अभिकरण नहीं है। यह भारत के महालेखा परीक्षक और लेखा नियंत्रक के अधीन है, जो किसी भी कर्मचारी कार्यकारी अधिकारी के नियंत्रण में से मुक्त है। अन्य विकल्प वित्तीय प्रशासन के अभिकरण हैं। आगे देखिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महात्मा गांधी के शक्ति सिद्धांत का मुख्य तत्व नहीं है। महात्मा गांधी के शक्ति सिद्धांत का मुख्य तत्व नहीं है, ये बताना है। ऑप्शन एक कह रहा है शक्ति का संबंध हिंसा से है तथा राजनीतिक शक्ति अहिंसा कृत्य से प्राप्त की जा सकती है। ऑप्शन दो कह रहा है गांधी जी के राजनीतिक शक्ति का खंडन नहीं किया और न ही अराजकतावादियों की तरह उसे समाप्त करने का यत्न किया। आगे है आपका, गांधी चाहते थे कि शक्ति का प्रयोग इस प्रकार हो ताकि देश को मजबूती मिले और शत्रु जो शत्रु हैं वह कमजोर हों। शक्ति का आधार हिंसा और इसे केवल बड़ी हिंसा द्वारा उत्पादित किया जा सकता है। तो आंसर जो होगा हमारा फोर सही हो जाएगा, क्योंकि गांधी जी कभी भी हिंसा के समर्थक नहीं थे, वह अहिंसावादी थे, इसलिए आंसर हमारा जो है फोर हो जाएगा। तो महात्मा गांधी के शक्ति सिद्धांत का जो मुख्य तत्व है वो तीन है और कौन सा नहीं है तो फोर है। तो वो तत्व क्या है उसको व्याख्या में देख लेते हैं।
गांधी जी शक्ति का आधार अहिंसा को मानते हैं। गांधी जी का मानना है जो शक्ति का आधार है वो अहिंसा है, सबसे बड़ा तलवार हमारा अहिंसा है, सत्याग्रह है, उनका ऐसा मानना था। हिंसा को नहीं और इसे केवल बड़ी हिंसा से प्राप्त किया जा सकता है। हिंसा को नहीं और इसे केवल बड़ी हिंसा से प्राप्त किया जा सकता है, यह कथन सही नहीं है। तो हिंसा को नहीं और इससे बड़ी हिंसा से प्राप्त किया जा सकता है, यह कथन जो चौथा है वो गलत है। यद्यपि हिंसा का संबंध शक्ति से हो सकता है तथा राजनीतिक शक्ति को अहिंसक कृत्य से प्राप्त किया जा सकता है। गांधी जी का कहना है कि हिंसा का संबंध शक्ति से हो सकता है, ये मानते हैं, लेकिन राजनीतिक शक्ति को अहिंसा, जो अहिंसक कृत्य है, कार्य है, से प्राप्त किया जा सकता है राजनीतिक शक्ति को। गांधी जी ने राजनीतिक शक्ति का खंडन नहीं किया और न अराजकतावादियों की तरह उसे समाप्त करने का यत्न भी किया है। गांधी जी का उद्देश्य देश को मजबूती और शत्रु को कमजोर करना था। तो गांधी जी के जो द्वारा चलाए गए थे आंदोलन, उनमें आपका चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा आंदोलन, चंपारण 1917, खेड़ा आंदोलन 1918, फिर अहमदाबाद 1918, भारत छोड़ो आंदोलन 1920 और इसके बाद आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 से जो 33 तक चला था, 34 तक वो है। फिर इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन है आपका 1942। तो ये सब है गांधी जी के बारे में तथ्य पूरा याद कर लीजिए, क्योंकि गांधीवाद हमको पढ़ना है, गांधीवाद आप लोगों को पढ़ना है तो गांधी जी के बारे में पूरा पढ़ लीजिए, उनके कौन कौन से आंदोलन थे, उनके पुस्तकों का क्या नाम है, जैसे हिंद स्वराज उनकी पुस्तक है जो गुजराती भाषा में लिखी गई है। इसी तरह उनके और जो आंदोलन के जो मतलब वो नारे हैं, नारा को भी याद कर लीजिए और सब चीज़ें याद कर कर रखिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न युगों में से कौन सा युग्म गलत है? निम्न युगों में से कौन सा युग्म गलत है? ऑप्शन एक है संस्थात्मक शासन व्यवस्था ब्रिटेन, भारत, जर्मनी में है, क्या ये गलत है? दूसरा ऑप्शन है अध्यात्मक शासन प्रणाली अमेरिका, जो है ब्राजील, लैटिन अमेरिका के राज्य, दक्षिण अफ्रीका इसमें है। संघात्मक शासन प्रणाली इंग्लैंड, जापान, चीन और फ्रांस। एकात्मक शासन प्रणाली ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और चीन। तो क्या इसमें से गलत है कौन सा युग्म, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर आपको दिख गया होगा, तीसरा हो जाएगा। ठीक है, संघात्मक शासन व्यवस्था जो है इंग्लैंड, जापान, चीन, ये गलत है, ये मिलान गलत है। ठीक है, जो संघात्मक शासन व्यवस्था है वह कनाडा में है, अमेरिका में है तथा भारत में है। कनाडा, अमेरिका तथा भारत में है, तो ये आपको याद रखना है। व्याख्या देख लेते हैं।
बाकी के सब मिलान सही है, उसको नोट कर लीजिएगा। Bharat, Japan, Germany, Britain, Australia में संसदात्मक शासन व्यवस्था है। अमेरिका, लैटिन अमेरिका, ब्राजील तथा दक्षिण अफ्रीका में अध्यात्मक शासन प्रणाली है। संघात्मक शासन प्रणाली जो है कनाडा, अमेरिका, भारत में है, जबकि एकात्मक शासन व्यवस्था चीन में, ब्रिटेन में और फ्रांस में है। यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, तो इसको अच्छे से नोट कर कर लिख लीजिए। आप नोट बनाते चलिए, ये जो क्वेश्चन है आपको किसी भी मतलब कोई और जगह वीडियो देखेंगे तो आपको इतना अच्छा क्वेश्चन कंटेंट देखने को नहीं मिलेगा। तो आप ये ध्यान रखें कि इस कंटेंट को आप कहीं ना कहीं नोट कर लें, ऐसा नहीं हो कि इसी जो व्याख्या है व्याख्या में से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिए, लापरवाही मत करें, आप इसको कर लीजिए एकदम सीरियस होकर। सीरियस होने का टाइम आ गया है, ऐसा नहीं है कि आप लोग अब बचपन में हैं तो अब तो कोई बचपन में होगा नहीं, सभी लोग अब उम्र के अच्छे पड़ाव पे होंगे, आप लोग को नौकरी लेना है सभी को, तो इसलिए आप थोड़ी सी ढिलवाई मत करिए, मेहनत करते रहिए। हमसे ज़्यादा मेहनत आप लोग को करनी पड़ेगी, तो इसलिए मेहनत बहुत ज़्यादा करें और नोट्स ज़रूर बना लें। जो आपको लगता है कि ये पॉइंट हमको नहीं याद है उसको आप एक कॉपी बना लीजिए और उस पर आप नोट में लिख लीजिए कि एक क्वेश्चन का ये आंसर होगा। आप क्वेश्चन लिख लीजिए, उसका जो ऑप्शन वाला वो सही कर लीजिए, लिख लीजिए। ये पूरा का चारों नहीं लिखना है, बस नोट्स बना लीजिए, ठीक है, कि कहाँ पे कौन कौन सी शासन व्यवस्था स्थापित है। तो इनको आप नोट कर लेंगे तो आपसे इसमें से चार पाँच क्वेश्चन बन गए, तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आपसे बचेगा नहीं। आगे देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, नवीन लोक प्रशासन के उदय एवं विकास में कौन सी घटना सहायक है? नवीन प्रशासन के उदय एवं विकास में कौन सी घटना सहायक है? तो ये जो ऊपर के सभी घटनाएँ क्या हैं, लोक प्रशासन में सहायक है। तो ऑप्शन आपका फोर सही हो जाएगा। ऊपर की जितनी भी घटनाएँ हैं सभी लोक प्रशासन में क्या है, सहायक है। इसको आप नोट कर लीजिएगा। व्याख्या देख लेते हैं। नवीन लोक प्रशासन का उदय 1960 के दशक में हुआ। इसके अंतर्गत विद्वानों द्वारा लोक प्रशासन के मूल्यों और नैतिकता पर बल देना प्रारंभ किया गया। इसके लिए कुछ घटनाएँ उत्तरदायित्व है, जैसे सार्वजनिक सेवाओं संबंधित उच्च शिक्षा पर हनी प्रतिवेदन रिपोर्ट, उन्नीस सौ सड़सठ मिन्नो बुक सम्मेलन और जो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, उन्नीस सौ अड़सठ public administration in time of turbulence. तो ये है। आगे देखिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के वैज्ञानिक अध्ययन में उन्नति तब तक संभव नहीं है जब तक मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत प्रभावशाली है। यह कथन किसका है? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के वैज्ञानिक अध्ययन में उन्नति तब तक संभव नहीं है जब तक मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत प्रभावशाली है। यह कथन किसका है?
ऑप्शन एक है के डब्ल्यू थॉमसन, ऑप्शन दो है बेनो वासरमैन, ऑप्शन तीन है रॉबर्ट टकर, ऑप्शन फोर है क्विंसी राइट। तो आंसर जो हो जाएगा आपका सत्ताईस का वो हो जाएगा आपका दो, बेनो वासरमैन, बेनो वासरमैन ये हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। गला फंस रहा है फ्रेंड्स, लगातार बोलने से गला फंसने लगता है और अच्छी आवाज़ें नहीं आती है। बेनो वाइसमैन के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के वैज्ञानिक अध्ययन में उन्नति तक तब तक संभव नहीं है जब तक मॉर्गेंथाउ का यथार्थवादी सिद्धांत प्रभावी है। और इस बात को किसने कहा है, तो ये आपको कोटेशन नोट कर लेना है, बेनो वासरमैन ने कहा है। कोटेशन नोट कर लीजिए, कोटेशन को मिलाते रहिए, थोड़ा थोड़ा कोटेशन में किसी के अंतर हो सकता है, या जो क्वेश्चन करा रहे हैं कभी कभी एक आध क्वेश्चन गलत भी हो सकता है, ये भी ध्यान में आपको रखना है। उस तरह तो उम्मीद की जाती है कि क्वेश्चन नहीं गलत होंगे, लेकिन हम भी इंसान हैं, गलती हो सकती है। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर, संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा विशिष्ट अभिकरण नहीं है? संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा विशिष्ट अभिकरण नहीं है, ये क्वेश्चन बार बार कराया गया है। इसका आंसर हो जाएगा तीन। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो आईसीजे है वह हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा नहीं है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। विशिष्ट अभिकरण कौन सा नहीं है, तो वो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। व्याख्या देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का विशिष्ट अभिकरण न होकर इसके छह प्रमुख अंगों में से एक है। संयुक्त राष्ट्र के छह अंग इस प्रकार है: महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यास, सचिवालय, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। आगे देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में कौन सा अंतर सही नहीं है? कौन सा अंतर सही नहीं है ये बताना है। इसका आंसर फ्रेंड्स तीन हो जाएगा। मौलिक अधिकार राज्य को असीमित शक्ति प्रदान करते हैं, जबकि नीति निदेशक तत्व राज्य पर सीमाएं लगाते हैं। तो ये वाला गलत है, क्योंकि मौलिक अधिकार राज्य को असीमित शक्ति प्रदान नहीं करते हैं और नीति निदेशक जो है राज्य जो है वो कोई ऐसी सीमा नहीं लगाता है, राज्य चाहे तो इसको माने या न माने, ये राज्य के स्वेच्छा पे है, ऐसा कुछ प्रतिबंध नहीं है। तो और सब ऑप्शन सही है, ये वाला गलत है। आगे देख लीजिए व्याख्या।
जल्दी जल्दी कर रहे हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा हो रहा है। संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद 12 से 35 में मूल अधिकार, जबकि भाग चार के अनुच्छेद 36 से इक्यावन में नीति निदेशक तत्वों का वर्णन है। मौलिक अधिकार कानूनी महत्व तथा न्यायोचित प्रकृति का है, जबकि नीति निदेशक तत्व गैर न्यायोचित और नैतिक आदर्श मात्र है। मूल अधिकार व्यक्तिगत स्वतंत्रता के साथ राज्य की शक्ति को सीमित करता है, जबकि नीति निदेशक तत्व राज्य की शक्ति को विस्तृत करता है। तो दोस्तों ये उनतीस नंबर क्वेश्चन था। आगे चलते हैं तीस नंबर क्वेश्चन।